हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का। फ्रेंड, आज की video है 36 size katori blouse stitching पर है। तो आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो हमने ब्लाउज़ को कट करके ले लिया है। कटोरी का पार्ट और मेन फैब्रिक अस्तर वाले कपड़े को रखते हुए हमें पूरे राउंड में स्टिच लगा लेनी है और एक्स्ट्रा कपड़े को कट करके निकाल लेना है। इसी तरह से हमें दोनों पार्ट को रेडी कर लेना है। अब साइड वाले पार्ट पे भी हमें इसी तरह से स्टिच कर लेना है। पूरे पार्ट में हमें स्टिच लगा लेनी है। ये देखिए हमने रेडी कर लिया है। दोनों पार्ट को हमने रेडी करके रख लिया है। अब हमें लगानी है टक्स। तो टक्स पॉइंट हमने लंबाई में तीन इंच पे लिया है और डेढ़ इंच चौड़ाई में लिया है। तो इस तरह से हमें टक्स पॉइंट को सिल के रेडी कर लेना है। दोनों पार्ट में हमने टक्स पॉइंट को रेडी कर लिया है। अब यहाँ से हमें दोनों फैब्रिक को मिलाते हुए सिलाई लगानी है। कटोरी वाला पार्ट और साइड वाले पार्ट को हम इस तरह से स्टिच करके रेडी कर लेनी है हमें। देखिए, अब नीचे से जो कपड़ा एक्स्ट्रा आया है उसको कट करके निकाल लेना है, फिनिशिंग दे देनी है। अब यहाँ से देखिए आगे से हमने एक और टक्स लगाया है। अगर आपने इस तरह की नहीं बनाई है तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, पहनने में बहुत अच्छी फिटिंग आती है। तो अब हमें बेल्ट को रेडी करना है। तो इस तरह से हमें दोनों पार्ट को रखते हुए सिलाई लगा लेनी है। अब यहाँ से हमें इस तरह से फोल्ड करते हुए अस्तर वाले कपड़े पे हमें एक सिलाई लगा लेनी है। सिलाई लगाते हुए हमें इस तरह से पलट देना है। पलट के हमें यहाँ बीच से इस तरह से हमें सिलाई लगा लेनी है। एक साइड में हमने सिलाई लगा लिया है। अब इसी तरह से हमें दूसरे साइड से भी सिलाई लगा लेनी है।
सिलाई लगाकर रेडी कर लिया है। बीच से हमें कट करके दो पार्ट में बांट देना है। एक्स्ट्रा कपड़े को कट करते हुए हमें दो पार्ट में कर लेना है। अब एक पार्ट को हमें लेते हुए इस तरह से हमें बेल्ट ज्वाइंट कर लेनी है। बेल्ट हमने ज्वाइंट कर लिया है। अब यहाँ से हमें ऊपर से बेल्ट के ऊपर से एक फिनिशिंग की सिलाई लगा लेनी है। धागे को कट कर लेना है। अब देखिए हमें यहाँ से हुक आई की पट्टी भी लगा लेनी है। तो आई की पट्टी हमने इस तरह से लगानी है। हमें दो इंच का कपड़ा हमने चौड़ाई में लिया है और लंबाई में अपने हिसाब से लीजिएगा जितना आपका लंबाई आ रहा हो ब्लाउज की। तो इस तरह से सिलाई नीचे से लगाते हुए ऊपर की तरफ हमें फोल्ड करना है। यहाँ से हमें इस तरह से मोड़ते हुए ऊपर से सिलाई लगा लेनी है। अब यहाँ से देखिए एक पैर का मार्जिन लेते हुए एक सिलाई और लगा लेनी है साइड से। लगाकर हमने रेडी कर लिया है। फ्रेंड, video कैसा लगा ये ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।